1-1-2014 को Stock Price थी, और Index था 1-1-2020 को Stock Price थी, और Index था 33 March 2020 को जब Nifty Loyalist Poinट पर था, तब Stock Price थी, और Index था और करण प्राइस है और इंडेक्स है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी यवदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चार, हमारा Share अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा Share Nifty से better है या नहीं जानी कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1 जान्यवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण्ट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्टि-50 शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए March 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन जदा हुआ है इसलिए 1 पॉइंट Nifty ने जीत लिया है 2 पॉइंट शेर में जीता 3 पॉइंट शेर में जीता Overall Nifty जीता यही एक लाग रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया यह शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे यह स्टोक में इंवेस्ट करे Nifty 50 stocks में इंवेस्ट करे या FD में इंवेस्ट करे यह शेर के और Nifty के annualized return percentage हमने देखे है वही return percentage अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा तेंक यू